प्रधानमंत्री मोदी की महत्वाकांक्षी योजना गतिशक्ति मिशन को पूरा करने के लिए रेल मंत्रालय लगातार काम कर रहा है। रेल मंत्री ashwini vaishnaw खुद इस पर नजर बनाए हुए हैं। रेल मंत्री ashwini vaishnaw खुद हरियाणा के रेवाड़ी पहुंचे और छोटे कंटेनर के निर्माण प्रक्रिया का निरीक्षण किया। इस मौके पर उन्होंने ज़ी न्यूज़ से खास बातचीत में कहा कि रेलवे गतिशक्ति मिशन को तेजी से लागू कर रहा है। इसके लिए रेलवे कंटेनर और मिनी कंटेनर का तेजी से निर्माण कर रहा है, जिसका सबसे ज्यादा फायदा किसानों को मिलेगा।
रेल मंत्री ashwini vaishnaw हमारे साथ हैं। ये अभी दिल्ली से पाली तक ट्रैक का निरीक्षण करते हुए आए हैं और अब कठवास जा रहे हैं, वहां पर कंटेनर का जो डिपो है वो देखने के लिए और कैसे बनते हैं सारी चीजें रेल मंत्री खुद जायजा ले रहे हैं और मीडिया की टीम के साथ एक बस में सफर कर रहे हैं। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, रेल मंत्री ने पहले अधिकारियों के साथ ट्रैक का निरीक्षण किया और अब एक बस के जरिए पहुंच रहे हैं कठवास। रेल मंत्री जी, जो ये गति शक्ति है इसका कॉन्सेप्ट क्या है और कैसे ये देश में बड़ा बदलाव लाने वाला है?
माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का विजन है कि हमारे जो छोटे उद्यमी हैं, छोटे कारोबारी हैं और जो छोटे किसान हैं, उनके लिए एक ऐसी सुगम व्यवस्था की जाए जिस व्यवस्था से अपना सामान आराम से एक बहुत ही सुविधाजनक तरीके से देश के किसी भी कोने में पहुंचा सके। इसी के लिए एक इनोवेटिव गतिशक्ति बॉक्स की डिज़ाइन की गई है, जो कि अभी बॉक्स आपने देखा मैन्युफैक्चर होते हुए और अभी हम थोड़ी देर बाद में देखेंगे उसकी लोडिंग अनलोडिंग। तो इस बॉक्स से छोटा उद्यमी या छोटा किसान ढाई टन सामान एक बॉक्स में, जो कि छोटे से पिकअप में बड़े आराम से फोर्कलिफ्ट से, बहुत बड़ी व्यवस्था न करनी पड़े, बड़ी क्रेन, बड़ी गैंट्री, वो सब की जरूरत न पड़े, बहुत छोटे से फोर्कलिफ्ट से आराम से उसको हैंडल किया जा सके और देश के कोने-कोने में रेलवे का जो जाल है, रेलवे का जो नेटवर्क है, उस नेटवर्क से किसी भी कोने में देश में पहुंचाया जा सके।
जी। तो क्या ये कह सकते हैं कि हम जो देश के छोटे-छोटे रेलवे स्टेशन हैं वहाँ के लोग भी इसका उपयोग कर पाएंगे?
बिल्कुल, बहुत तेजी से हम लोग इस पे काम करेंगे। देखिए, हजार मील की अगर जर्नी करनी है तो उसके लिए एक कदम कहीं ना कहीं उठाना होता है। तो ये इनोवेशन है, इस इनोवेशन का पहला कदम है ये। इसके बाद में तेजी से इस पहले कुछ रूट्स पे चलाएंगे, उसकी सक्सेस, फेलियर्स, प्रॉब्लम सब देखेंगे, उसके बाद में देश के कोने-कोने में चलाएंगे।
किसानों के लिहाज से बात करें तो इसकी कितनी महत्ता है किसानों के लिए?
किसानों के लिए इसका बहुत बड़ा उपयोग रहेगा। आपने देखा अभी जो आपने बॉक्स देखा, गतिशक्ति बॉक्स देखा, उस बॉक्स में टॉप लोडिंग है। ये बहुत बड़ा इनोवेशन है, बहुत बड़ा इनोवेशन है ये। टॉप लोडिंग होने से ज्वार, बाजरा, धान, गेहूं कुछ भी बड़े आराम से उसमें लोड किया जा सकता है। दूसरा इनोवेशन है, नॉर्मली कंटेनर में जो सरफेस होता है प्लाईवुड का होता है, तो वो बहुत ज़्यादा लोड नहीं ले सकता। इसमें जो सरफेस बनाया हुआ है वो स्टील का बनाया हुआ है, वो भी एक ऐसा करोजन रेजिस्टेंट स्टील का बनाया हुआ है। तो इसके कारण आप आराम से इसमें तीस टन, बत्तीस टन तक का सामान इसी बॉक्स में ले जा सकते हो।
तो यानी इसका मतलब है ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम, कॉस्ट कम होगी, रोजगार भी बढ़ेगा।
कॉस्ट कम होगी। बिल्कुल, लॉजिस्टिक रोजगार बढ़ेगा, लॉजिस्टिक्स की कॉस्ट कम होगी, किसानों की आय इससे बढ़ने की संभावना रहेगी।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद। तो रेल मंत्री जैसा कह रहे हैं, इसके दूरगामी परिणाम होंगे और किसानों को इसका सबसे ज्यादा फायदा होगा। Brahma Prakash Dubey, Zee Media, Delhi.
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.